नमस्कार दोस्तो मैं धर्मिंद्र गुप्ता आज आपके सामने एक important topic अभाज्य गुरुनखंडो और गुरुनखंडो की संख्या के उपर लेकर आया हूँ आपको हर exam में इसमें से एक question मिले को और जहां पर number system आता है exam के अंदर महाँ तो definitely एक question मिलता है मिलता है चाहे वो SSC का exam हो चाहे वो railway का exam हो चाहे आपका read के exam की बात करें ठीक है आप मदब किसी भी exam को दीजे आपको अभाज्य गुरुनखंडो से rated question मिली जाता है और यह बहुत ज़्यादा typical नहीं होता है बहुत easy होता है बस इसको समझना important होता है अगर यह समझ आ गया कि यहाँ पर अभाज्य गुरुनखंड गुरुनखंड से मतलब क्या है ठीक है तो उनकी संख्या निकालना देखो उसमें कई सरे question बना सकते है जैसे अभाज्य गुरुनखंडों की संख्या अभाज्य गुरुनखंड गुरुण हो है ठीक है अभाज्य गुरुनखंड गुरुनखंड अभी किया in में कुछ अंतर है similarity है इक ही चीज़ तया गलग छेजे उनका discusi immigrants मैं भी करूँग आपके सामने गुरुनखंड में बें कुछ sum होंगे जैसे जो 2 की form में होंगे 2, 4, 6, 8 की form में होंगे वो सम गुरुनखंड होते हैं यह आपको पता होगा ठीक है विशम जो 2 की form में ना हो या नि सम संक्या के रूप में ना हो विशम होगे और गुरुनखंडों का योखवल इस टाप के question हमारे बन सकते हैं यह मैंने आपके सामने 6 different questions लिखें, अब एक ही question को देकर आपसे 6 different questions में आपके सामने बना दिये, अब सबसे important चीज़े की question को करना क्या है और कैसे करवाया जाएगा, तो सबसे पहले आप यह difference देखो कि अभाज्य गुरुनखन और गुरुनखन में अंतर क्या है, ठीक है, एक simple example लिखता हूँ मैं आपके सामने, मैंने लिखा 6, लिखा 6, अब इस 6 के गुरुनखन करता हूँ, तो 6 के गुरुनखन होते हैं 2 गुरुना 3, 6 के टुकड़े क्या होते हैं, 2 गुरुना 3, अब 2 क्या है, एक अभाज्य संक्या, और 3 भी क्या है, एक अभाज्य संक्या, तो दिखो, 6 के टुकड़े करता, तो 6 के टुकड़े एक गुणा 6 होते हैं, पर यहाँ एक अभाजय संख्या नहीं है, तो अभाजय गुननखंड नहीं है, गुननखंड है पर अभाजय गुननखंड नहीं है, अब जो गुननखंड है उसमें अभाजय गुननखंड काउंड होता है जो गुणनखंड है उसमें अभाज्य गुणनखंड काउंट होगा यानि इसका मतलब 6 के गुणनखंड एक गुणा 6 या 6 के गुणनखंड दो गुणा 3 अब ये तो हमारे होगे गुणनखंड और ये क्या होगे हमारे अभाजे गुणनखंड ठीक है तो किवल अंतर इतना सा है कि अभाजे संख्याओं के रूप में जो गुणनखंड होंगे वो हमेशे क्या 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 राएंगे अभाजे गुणनखंड हो जो अभाजे संख्याओं के रूप में ना हो चाहिए वो भाजे संख्याओं में ह या एक की रूप में हो, वो सब क्या कहलाएंगे, अब एक example से मैं आपके समय स्टार्ट करूँगा, कि इसमें question कैसे पूछा जाता और कैसे आपको करना है, बस steps आपको clear रखनी है, ज्यादा typical task नहीं है हमारे लिए, ठीक है, एक example से start करूँगा, और बहुत ज्यादा easy है, दे ठीक है, तीसरा गुरनखंडो की कुल संख्या कितनी होगी, चौथा होगया सम गुरनखंडो की कुल संख्या, पाच वा विशम गुरनखंडो की कुल संख्या, और चटा गुरनखंडो का योगफल क्या होगा, ये हमारे questions है हमारे सामने, ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करे कि रूप में थोड़ते हैं हम बच्पन में ऐसे करती थे गुन्हंग्ट ठीक है सबसे बहुत दूकर डइवाइड जा चाएँ तूथेवन्टी टाइम अभी फिर दो का जा रहा है या गा ví तीन का जा रहा है वर्डिवाइफ फिर टीन का जा रहा है टुपड़े जो मैंने किये, तो क्या निकल के आया, दो कितनी बार आया बेटा, दो बार, उसके बाद तीन कितनी बार आया, तीन बार और पांच कितनी बार आया, एक बार, ये टुपड़े कर दिये, अब ये दो, तीन, पांच, ये सब किस संख्याओं के रूप में हैं, एक, दो, तीम, चार, पाँच, छे, तो इस तरह से अभाज्य गुलनखंडों की को संख्या कितने निकल गए यहांपर, छे गुलनखंडों की संख्या निकल कर आती है हमारे पास, तो जो हमारा पहला कोशन है, उसका अंसर कितना आ गया बेटा, छे, यानि सभी गुलनखंडो जो भी अभाज्य गुलनखंडों की संख्या पूछ रहा है, आप इसे लिख लिख लिजए चाहो तो आप दो दो बार, तीन कितनी बार है, तीन बार, और पांच कितनी बार है, एक बार, इन सब को जोड़ा तर्फरोल कितने आ गए, छे, और वो ही जो आपने भी जब गु अब एक बार देखो दो बार है लेकिन डिफरेंट कितने है केवल एक ही तो है अब आते हैं गुलन खंडों की संख्या अब एक चोटा से example मैं लिख के बता रहा हूँ अब के सामने अब जैसे मेरा question था 540 अब इसके टुकड़े एक गुणा 540 भी हो सकता था या दो गुणा 270 भी हो सकता था हो सकता है ऐसे आगे 3 गुणा 180 ऐसे हम टुकड़े कर सकते हैं इसके ठीक है अब ये सब क्या है लेकि इतना टाइम हमारे पास exam में नहीं है कि मैं सब एक काम करने बैठो तो फिर क्या करूँ फिर देखना एक शौट तरीका बता रहो जिस तरीके से आप इसको इस तरीके से लिख दीजे आपको question या तो इस रूप में मिलेगा ये तीन हो गए अब ये अल्रड़ी कितनी है इसमें बढ़ा दीजे चार ये अल्रड़ी पांच के ओपर कितना है एक एक और बढ़ा दीजे ये हो गया दो और इन सब को आपस में क्या कर लीजे multiply कर लीजे तो ये हो गया तीन ये हो गया चार यह हो गया 2, टोटल के यहां तो कित्ता आ गया? 24, तो जैसे अब यह टुकड़े लिखे था न मैंने आपके सामने, कौन से वाले? वही, 540 बराबर 1 गुणा 540, फिर 2 गुणा 270, 3 गुणा 180, ठीक है? इस तरह से मैं टुकड़े जो करते जाओंगों, टोटल, यह कितने निकल के आएंगे? हमारे पास टोटल 24 टुकड़े निकल के आएंगे. तो यह जो हमारे पास गुणा खंड़ो की संख्या आएगी, वो कितने आएगी? यहां से निकल के कितने आएगी? 24. अब यह जो टुकड़े मैंने किये, अब इन टुकड़ों में यह पूछ रहा है कि सम कौन कौन से है, सम की संख्या कितनी है, जैसे 540 एक है, जो सम गुननखंड हो गया, 2 हो गया, 270 हो गया, 180 हो गया, आगे जाके हम लोग सब डिवाइट करते जाएंगे, तो हमें बहुत सा गुनाद 2 का मतलब है कि 2 की पावर 2 अधिक्तम है, इसका मतलब है, यहां पर गुननखंड दो की पवर 2, यहनी 4 हो सकता है, अगर 4 गुननखंड हो, 4 का चोटा क्या होता है, जैसे गुलनखंड की बात कुरू हнем, तो 4 ग ओन लीग होता है, अब 2 गुन इसका मतलब दो की पावर जीरो भी गुर्णखंड होगा, दो की पावर एक भी होगा, दो की पावर दो भी होगा, अब तीन की पावर तीन का मतलब क्या है, तीन की पावर जीरो भी होगा, यहां से कितने गुर्णखंड हो सकता है, इसके रूप से जनरेट हो सकता है, ऐसे प चोबिस गुना करने के बाद आग मतला मैं केवल एसे गुन खंड जो सं के रूप में हो यदि दो की पाउर दो दो की पाउर एक और दो की पाउर जीरो नहीं होगा क्यों चुशे की पाउर जीरो कितना होता है बिटा Senator दो कि पावर 0 कितना होता है? एक किसी की पावर 0 हमेशा एक होता है. अब 2 की पावर 0, अगर 1 हुआ तो 1 sum गुरुन खंड होगा गया? नहीं होगा. तो यहाँ पर जो मैंने बढ़ाये, 3 लिखे, क्या 3 बढ़ाने को कोई फाइदा है क्या? नहीं है. कि वर गुरुन खंड कित और एक तीन की पाउर तीन में एक जोड़ दिया और ऐसे पांच की पाउर एक में एक जोड़ दिया तो गया दो गुड़ा चार गुड़ा दो चार दुनी आठ आठ दुनी 16 यानि टोटल जो 24 गुरूंखंड बने थे उसमें से 16 कौन है सम अब बाकी जो 6 बचे वो कौन से हो गुरूंखंड बचे वो कौन से बचे विशम बचे अगर मैं दो ले लेता जो कि अगर दो से कुणा कर देता विशम संक्या कर तो वो क्या बन जाएगी सम तो मुझे सम को लेना ही नहीं है अगर मुझसे विशम की बात पूछ रहा है तो सम गुरूंखंड को छोड़ अब तीर अलरेडी पावर है एक बढ़ दो एक चार यहां ओलरी पांच की पावर कितनी है एक में घो चार पता ने क्यों कम बढ़ा रहे है जो कि पाषैर जीरो वाला केस भी लेना है आऊ अपको अपको अब देखो तीन और एक चार को तो इस तरह से हमारे पास गुरंखंडों के संग्या कित्ते आगी 24 समुरान गुर्णखंडों के संग्या कित्ते आगी 8 अब एक इम्पॉर्टेंट चीज और बसती है जो कि आप उसते गुरंखंडों का कुल योगफल जितने भी गुरंखंड हमने बनाए यह जितने क्योंकि दो की पाउर जीरो गुर्ण खंडो के बराबर ठीक है तो देखो दो की पाउर दो कितना हो गया चार दो की पाउर जीरो कितना हो गया एक तो एक गुणा दो गुणा चार एक प्लस दो प्लस चार एक प्लस तीन प्लस नौ प्लस 27 और एक प्लस पाँच तो इन सब को हम क्या करेंगे एड़ करके multiply गरें चार और तीन साथ 27 और नो 36 36 और चार चालिस 5 और एक 6 ठीक है 42 इंटू 40 तो गुनन खंडो का योगफल कितना निकल किया गए बिटा हमारे पास 1680 तो इस तरह से हमने जो निकाला वो हमारे लिए क्या निकल किया है गुनन खंडो का योगफल निकल किया है तो मैंने आपको क्या बताया है कोशन है तो इस फॉर्म में मिलेगा या फिर आपको इस फॉर्म में मिलेगा इन दो फॉर्म में कोशन मिल सकता है अब इन दोनों फॉर्म में जो भी आपको मिले अगर आपको ये दिरखा तो आपको इसको निकालना है ये step important है हमारे लिए यह step important है अगर यह step हमारे पास है तो हम easily किसी भी question का answer निकाल सकते हैं अब एक example और दे रहा हूँ ठीक है जिससे आपको थोड़ा clear हो जाएगा जैसे कि 308 ठीक है question सेम होई है 308 के लिए सबसे पहला काम के गर हो गया 308 के प्राइम फेक्टर बना लो आप एक बार अब आज अगर बना लो दो का divide जा रहा है 154 ठीक है अभी दो का जा रहा है पिगनी बार 7 बार फिर 7 बार अभी 7 का जा रहा है 11 बार अभी फिर 11 का जा रहा है एक बार complete तो यहाँ पर 308 के जो गुरनखंड बन गे वो कितने बन गे दो की पावर 2 गुणा 7 की पावर 1 गुणा 11 की पावर 1 यह गु चान के अपाजे गुरंखंडो की खुल संख्या, किसी खुल संख्या? अभיה गुल संख्या. अभाजे गुल संख्या, विबिन नहीं पूछ रहा, इफरेंट पूस्था तो वाद अलग उती, केवल अभाज़े गुलंखंड, दो किती बार है, दो बार, साथ किती बार है, एक बार, ग्यारा किती बार है, एक बार, तो दो ये आ गया, एक ये आ गया, तीन ये गया, चार ये आ गया, तो टोल गुरुन खंडो की संख्या किती निकल गया गया, अभाज्य गुरुन खंडो की चार, तो यहां पर अभाज् एक साथ है और एक ग्यारा है, टोटल कित विबिन किते होगे, तीन, तो इस तरह से विबिन अबाज्य गुनखंडो की संख्या, कितने निकल गया आई, तीन, अब बोलरा गुनखंडो की कुल संख्या, क्या तरीका बताया था, सब की पावर की एक बढ़ा दो, दो की पावर एक बढ़ा दो, और ग्यारा की पावर एक बढ़ा दो, बढ़ा दिया, कित आया, तीन, दो, और दो, तो इस तरह से कितने आगे, बारा, तो चलो, अब एक तीन सो आथ की जो बारा गुनखंड बनेंगे, उनकी बात करते हैं कौन-कौन से, तो एक गुना तीन सो आठ, दो बन चुके हैं, दो का डिवाइड जाएगा के, इसमें, दो कौन खंड के, 154, तीन का जानी रहा था, चार का जा रहा है, चार का डिवाइड किया तो 77 टाइम, ठीक है, पांस का जाएगा नहीं, छे का जाएगा नहीं, साथ का दे सकते हैं, साथ का दिया, तो 44 टाइम, साथ के गाट रकषा निवारे दैके टीट था है तो इस तरह से देखो अबधान इस गोश हो लोग कर्मार्य डेप्स निकलका यह आगए consultant अब सम गिनते ने कोई बात, एक है सम, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, अब एक तरीका तो यह था सम निकलने को पर, इसको काउंट करने कौन बैठेगा एक्जाम के, पॉसिबल तो नहीं है, तो क्या करो, मैंने क्या बता है, सम की पावर को मत बढ़ाओ, सम की पा तो टोटल हमार पास 12 थे, 12 मैं से सम कितने हो गए, 8, तो विशम कितने बचे, 1, 2, 3, 4, अब चार, 12 मैं से आठ गए, तो 4, अब इसको काउंट नहीं करना है, अब इसको करके देखेंगे हम लोग, तो क्या करोगे, विशम के लिए क्या करोगे, सम को छोड़ दो, विशम की मुझे की přसफ़ार योक फिल की बात करें तो देखो 2 की आधिकता मैं उसकी दो की पावर 0 से start करूंगा 2 की पावर 0 दो की पावर 1 है अब साथ की पावर एक इधिकता मैं जैरो से start करूंगा साथ की पावर 0 एमकर है और 11 की पावर 0 palavrasm 1 क्रद मुझे के तो 1 plus दो प्लस चार एक प्लस साथ एक प्लस ग्यारा छे साथ आट बारा तो इस तरह से गुरून फिंटों को युटफल टता निकल किया अगया छेसो बहतर तो यह था आफाड यह वाज ज गुलन फिंटों के शंक्या घाउन ग्याद करना इस टाइप की कोश्चन या तो question इस रूप में मिले, या इस रूप में मिले, आप question को बहुत easily solve कर सकते हैं, ठीक है, तो next video में मैं आपके पास जो number of zeros वाले question आते हैं, ये सब इसी से related होंगे, तो next video में मैं आपके लिए वो present करूँगा, ठीक है, तो इस class को यहीं over करते हैं, और कोशिश करिए कि वीडियो को जितना इदा like करें, subscribe करें, comment करें, share करें, दूसरे लोगों को फायदा हो, तो बहुत फायदा मिलेगा आपको और मुझे भी, ठीक है, तो आज की class मैं यहीं over करता हूं, thank you so much